Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे STOVE KRAFT के बारे में। तो पहले देख लेते हैं कंपनी की थोड़े बहुत फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और वहाँ डिसाइड करते हैं कि किन लेवल्स पे यहाँ पे हम लोग बाइंग कर सकते हैं और फिर टारगेट क्या ले सकते हैं अल्टीमेटली। अब मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात की जाए तो कंपनी काफ़ी छोटी है यहाँ पे। स्टॉक की पी अगर इंडस्ट्री की पी से कंपेयर करें तो स्टॉक की पी काफ़ी कम है और बुक वैल्यू करंट प्राइस में भी देखा जाए तो सिर्फ तीन गुने का डिफरेंस है। तो यहाँ पे वैल्यूएशन जो है वो हम लोग को काफ़ी अच्छी मिल रही है। तो यहाँ पे इसके साथ देखेंगे कंपनी का बिजनेस, तो कंपनी यहाँ पे किचन वेयर बिजनेस के अंदर है, जहाँ पे ये कुकर्स बनाते हैं और इंडक्शन कुकटॉप बनाते हैं, इसी के साथ साथ मिक्सर्स और भी छोटे-छोटे अप्लायंसेस बनाते हैं और अपना नॉन स्टिक वाला जो जितने भी मतलब कह सकते हो कि यूटेंसिल्स वगैरह होते हैं किचन के लिए, वो सब भी बनाते हैं। तो बेसिकली किचन वेयर के अंदर है ये। अगर कंपनी की ग्रोथ की बात की जाए तो कंपनी अलग-अलग चैनल्स में ग्रो कर रही है। साथ ही साथ देखा जाए तो कंपनी बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर रही है और कुछ नए प्रोडक्ट्स भी बनाने और लॉन्च करने की कोशिश कर रही है। तो वो तो इन फ्यूचर ही पता चलेगा कि कैसा इनका मतलब कुछ नया कर पा रहे हैं कि नहीं। ऑल्दो यहाँ पे नया क्या करेंगे वो थोड़ा समझना मुश्किल है, मतलब क्या ही बना सकते हो यहाँ पे आप लोग नया। अब यहाँ पे देखा जाए एक कौन की बात करें तो कौन यहाँ पे सबसे बड़ा ये है कि इस इंडस्ट्री के अंदर कंपटीशन भर भर के है, तो इसलिए यहाँ पे मार्जिन कमाना बहुत मुश्किल हो जाता है कंपनी के लिए, खासकर कि नई कंपनी के लिए। तो बेसिकली यहाँ पे देखा जाए जब कंपनी पुरानी थी, मतलब थोड़ा पुरानी मतलब थोड़े समय पहले देखोगे 2015-16 के आसपास, तो समय इनका जो मार्जिन था वो थोड़ा सा नेगेटिव के अंदर था, अभी जाके थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है। तो यहाँ पे देखा जाए तो बहुत तेजी से मार्जिन बढ़ाया भी नहीं जा सकता है, क्योंकि तेजी से मार्जिन बढ़ाओगे तो जो कस्टमर है वो दूसरे के पास चला जाएगा, उनके पास सेकंड ऑप्शन भी तो है। आज STOVE KRAFT नहीं खरीद रहे हैं तो कल बजाज का खरीद लेंगे कुछ, तो यही चीज़ चलती रहेगी। अगर यहाँ पे देखा जाए तो प्राइस बहुत ज़्यादा तेजी से नहीं बढ़ा सकती कंपनी, तो ये भी प्रॉब्लम है, क्योंकि प्राइस अल्टीमेटली अगर तेज़ी से नहीं बढ़ा पाएगी कंपनी तो होता क्या है कि कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी भी उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ पाती। अब डेट और रिजर्व्स की बात की जाए तो यहाँ पे डेट काफ़ी कम है कंपनी की और रिजर्व्स यहाँ पे देखो तो काफ़ी अच्छा मेंटेन किया है। अब यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन देखोगे तो कुछ ही कंपनियां हैं, जैसे यहाँ पे प्रेस्टीज हो गई, यूरोका फोर्ब्स होगा, नहीं यूरोका फोर्ब्स भी नहीं, ये पंद्रह परसेंट सिम्फनी का है, सिम्फनी के पंद्रह परसेंट है। उसके अलावा छोड़ के यहाँ पे देखोगे तो बहुत ज़्यादा कम कंपनियां हैं जिनका मतलब डबल डिजिट में है। हॉकिन कुकर्स भी है, हॉकिन कुकर्स तो मतलब धीमे धीमे बहुत slow growth company Hawkins cooker भी, लेकिन over the period of time बहुत अच्छा रिटर्न दिया है उन्होंने। लेकिन तभी खरीदना मतलब बहुत जब मतलब आप लोग तैयार हो कि स्लो और धीमे धीमे रिटर्न ये सब कमा सकते हो इन सब कंपनी में। यहाँ पे फिलहाल अगर सेल्स ग्रोथ देखोगे तो वो आपको यहाँ पे जरूर बीस परसेंट की मिल जाएगी, लेकिन अगर बढ़िया आप लोग को फैक्ट दिखाएं तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे दो हज़ार बारह से दो हज़ार बारह से दो हज़ार अठारह।
या 18 से अच्छा क्या यहाँ से 19 और 20 ही मान लो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट है नहीं। 588 था यहाँ पे, 641 यहाँ पे, 670 यहाँ पे, बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट तो है नहीं यहाँ पे, तो इसको भी इंक्लूड कर लो यहाँ पे। तो यहाँ पे देखा जाए तो इस हिसाब से देखा जाए तो 2012 से 2021 के अंदर कोई यहाँ 21 नहीं 2020 के अंदर कोई मेजर सेल्स ग्रोथ थी ही नहीं। मतलब एक तरह से समझ सकते हो कि यहाँ पे कंपनी की सेल्स फ्लैट थी। 2021 के बाद यहाँ पे कंपनी लिस्ट हुई है, उसके बाद यहाँ पे देखो कि थोड़ी सी सेल्स ग्रोथ है, बट ऑल्दो यहाँ पे भी लग रहा है कि दोबारा से यहाँ पे फ्लैट हो जाएगी सेल्स, तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है यहाँ पे। अब नीचे आएंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे, तो प्रमोटर्स की होल्डिंग देखोगे तो 2% से बढ़ी है, एक अच्छी बात है। एफ आई की होल्डिंग देखोगे तो कम हुई है, डी आई की होल्डिंग यहाँ पे बराबर है फिलहाल, पब्लिक की होल्डिंग 1% से बढ़ी है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर्स की होल्डिंग बढ़ी है और कुछ ऐसे मेजर सच जानने की चीज़ नहीं थी यहाँ पे। चार्ट पैटर्न वाइज देखा जाए तो यहाँ पे देखोगे फिलहाल हम लोग को उल्टा यहाँ पे मतलब इन्वर्टेड कप एंड हैंडल बनता हुआ दिख जाएगा आप लोग को यहाँ पे। पेंसिल कहाँ गई, तो ये देखोगे तो एक कप एंड हैंडल बनता हुआ दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे देखो तो फिलहाल अभी एक डाउन साइड के अंदर है, एक डाउन साइड चल रहा है, मेजर डाउन ट्रेंड के अंदर। इनफैक्ट देखा जाए तो काफी समय से गिर रही है यहाँ पे। कंपनी की गिरावट 2021 में शुरुआत हो गई थी अक्टूबर में, उसके बाद अभी तक फिलहाल ये भी डाउन साइड के अंदर है। बाइंग तभी करेंगे जब किसी की तरह का यहाँ पे पॉज आएगा, और मार्केट के अंदर लग नहीं रहा है कि जल्दी अभी इंटरेस्ट रेट वगैरह कम होगा तो यहाँ पे कुछ कंपनियों को रिलीफ भी मिलेगा। तो थोड़ा सा ऑल्दो यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिलेशन है भी नहीं उन सब चीज़ों से यहाँ पे उनका, लेकिन अल्टीमेटली देखा जाए तो फिलहाल अभी ये डाउन साइड है, थोड़ा सा कंटिन्यूड रह सकता है। ऑल्दो यहाँ पे देखा जाए तो बाइंग वगैरह करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कभी किसी भी तरह का यहाँ पे कोई भी मतलब रिएक्शन नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पे आदमी कर क्या सकता है कि देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे स्टॉक की पी वगैरह होती है वो अपने आप को अल्टीमेटली कमी दिखेगी, तो आपको हमेशा ये कंपनी सस्ती दिखेंगी। तो एक तरह से यहाँ पे बाइंग वगैरह आप लोग तभी कर पाओगे जब आप लोग को ओवरऑल असेट की वैल्यू करंट प्राइस से मार्केट की ज़्यादा मिल जाए, मतलब बुक वैल्यू कंपनी की ज़्यादा मिलेगी करंट प्राइस से, तभी यहाँ पे खरीदने का फ़ायदा होता है। उसी समय एसेट प्ले आप कर सकते हो और उसी समय उस समय स्विंग ले सकते हो और पोजिशनल ट्रेड यहाँ पे ले सकते हो। अभी यहाँ पे बेस बनने के देखते हैं कब बनता है। अभी तो फिलहाल डाउनफॉल के अंदर है, वो भी फ्री डाउनफॉल के अंदर है। यहाँ पे किसी भी तरह का सपोर्ट है ही नहीं। डाउन साइड में देखोगे किसी भी तरह का यहाँ पे सपोर्ट नहीं है, तो थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा गिरने को कितना भी गिर सकता है, तो इसलिए बच के रहना। जो पहले से बाय करके रखा है भाई उनके लिए बता दे, पार्शियल प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर सकते हो। पार्शियल प्रॉफिट नहीं, पार्शियल लॉस ही होगा, प्रॉफिट तो बहुत मुश्किल ही कुछ ही लोग का होगा यहाँ पे जो एकदम बॉटम पे खरीदे होंगे, लकी लोग। तो बाकी यहाँ वहाँ जो खरीदे होंगे उनका तो बहुत मतलब डर लगता है यार ऐसे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लेना, किसी और स्टॉक के अंदर निवेश कर लेना। बहुत ज़्यादा इसके अंदर ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हो तो ग्रोथ नहीं मिलेगी। बेसिकली ये ऐसे स्टॉक्स होते हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जब अंडर वैल्यूड हो जाती है तो छोटी मोटी ट्रेड लेके 20-50% की छोड़ दिया जाता है। लंबे समय के लिए स्टॉक्स नहीं है ये सब। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.